आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी माट्स, केमिस्ट्री, फिजिक्स और बायलोजी डाउट्स का सफाया बस अपने क्वेशन की वोटो कीचो उसे क्रॉप करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ इसक्विशन में क्या है आप था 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 अपनेट पाओ पहले तो हमको मालू होना चाहीं थीन नंबर काउन गुण से है ठीक है ? तो हम सबसे पहला काम हमारा क्वा होगा कि थीन नंबर से पहले एजिम करना काउन कौन से है ठीक है ? तो let let the three numbers three numbers are a and c, हमने तीन नम्मर्थ ले लिए, a, b and c, अब क्या कहा रहा है कि पहले कि the sum of the first two is 73, मतलब a plus b कितना है, 73 है, equation एक डाल देंगे, फिर उसने क्या बोला है, कि the sum of the second and the third is 77, मतलब second और third का sum कितना है, 77 है, मतलब b plus c आपका 77 है, equation दो डाल लिया, आगे देखते हैं क्या बोलता है, and the sum of the third and thrice the first is 104, the sum of the third, third क्या है हमारे पास c था, c और thrice the first, thrice the first means 3 गुना पहले का, तो पहले का 3 गुना मतलब 3 a और third का, तो इन दोनों का sum कितना बोला है, 104, तो यह हमारे पास तीसरी equation आ गई, तो the third number is, हमको find क्या करना है, third number क्या होगा third number मतलब हमको c की value यहां से निकालने है, c हमारा कितना होगा, ठीक है, तो हमको करना क्या है कि, यहां पर 3 variable है, 3 equation है, हमको a और b से कोई मतलब नहीं, हमको c find करना है, तो हम क्या करें, पहले 2 को solve कर लें, बाद में 2 को solve कर लेंगे, ठीक है, तो अगर इसको solve करेंगे, तो क्य हमारे पास है क्या, b plus c equal to 77 है, और b plus a equal to 73 है, ऐसा हमने क्यों note किया, क्योंकि यहां पर b क्या है था, पहले था, इसमें बात में लिखा, तो हमने दोनों के एक order में लिख लिया, b plus a 73, है दोनों same equation, कुछ difference नहीं, अब हम क्या करेंगे, दोनों को minus कर देंगे, ठीक है, subtract कर देंगे दोनों को, तो b से b तो पूरे 0 हो जाएगा, यहां पर कितना बचेगा, c minus a equal to 77 में 73 जाएगा, आ जाएगा 4, इसको हम चाहें तो equation 4 डाल सकते हैं, अब हमारे पास, a की equation, यह आगे, c minus a की 4, और a की equation, c और a के time में हमारे पास, तीसरी equation है, अब हमें b से छुटकारा मिल गया, ठीक है, अब हमारे पास a और c में equation है, और कौन-कौन c है, 3a plus c equal to 104, और दूसरी equation है हमारे पास, c minus a, तो a को हम पहले लिख लेते हैं, c को हम बाद में लिख लेंगे, तो minus a plus c equal to, कितना है, 4 है, अब क्या करना है हमको, हमको c की value चाहिए, तो c की value अगर हम इसको घटा देंगे, तो c है, तो हमारा पूरा चला जाएगा, तो हमको करन equation में, तो multiply कर देते हैं, पूरी equation में, तो यह हो जाएगा, minus 3a plus 3c equal to 3.12, और दूसरी equation के हमारे पास, हमने उसको भी touch भी नहीं किया हुआ है, जो पहली equation थी, ठीक है, तो पहली equation को बस इसके आगे note कर लेंगे हम, तो क्या है, 3a plus, equation कहा थी, 3a plus c equal to 104, तो इसको हम यहाँ प c equal to 104, अब देख रहा है, इसमें से यह दोनों 3a और 3a है, तो अब इनको cancel करना क्या है, थोड़ा सा आसान है, कैसे cancel हो गई है, अगर हम इन दोनों equation को add कर दें, तो add कर देंगे, तो दोनों same है, तो क्या हो जाएगा, यह cancel हो जाएगा, और यह क्या हो जाएगा, 4c equal to, इसक value हमको find करना था, c की, c की value कितनी होगी, तो answer देख लें, इसमें से optional question हा, optional है, तो इसमें से third number की value क्या है, option क्या क्या है, 25 है, 39 है, 48 है, 99 तो यह वाला हमारा सही हो कहो कि इसमें से कोई भी answer match नहीं कर रहा है, तो इस तरह से हम इसमें c की value find की है, चार्सो चार्सो पर